तो गाइस एक बार फिर से स्वागत है नई रेसिपी में। तो आज हम आपके लिए लेके आए हैं halwai style छोटे गुलाब जामुन। बहुत लोगों ने कमेंट करके पूछा था कि छोटे गुलाब जामुन कैसे बनाते हैं। तो इस वीडियो में आप सभी को यही बताऊँगे कि हलवाई जो है छोटे गुलाब जामुन कैसे बनाते हैं, इनकी रेसिपी क्या है। तो वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए।
तो हेलो गाइस, एक बार फिर से स्वागत है सरवन फूड रेसिपी में। और अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें और घंटी वाले बटन को ज़रूर दबा लें ताकि हलवाई वाली वीडियोस आपको मिलती रहे। चलिए स्टार्ट करते हैं।
तो गुलाब जामुन बनाने के लिए सबसे पहले मैंने यहाँ पे लिया है चालीस किलो दूध। चालीस किलो दूध मैंने लिया है। चालीस किलो दूध को मैं यहाँ पे मशीन में उबाल लेता हूँ। दूध को उबालना है, यहाँ पे मैं मशीन में दूध उबाल लूँगा। इस तरीके से हमने भट्टी का फ्लेम बिल्कुल हाई पे रखा है। यहाँ पे हमारा दूध जो है बिल्कुल उबल चुका है, देख सकते हैं आप हमारा दूध उबल रहा है मशीन में। इसके बाद में हमने क्या करना है, दूध को एक टब में छान लेंगे। हैं यहाँ पे मैं दूध को एक टब में छान रहा हूँ। तो यहाँ इस तरीके से हमने दूध को एक टब में छान लेना है और उसके बाद में हमने इसे एक पतीले में पानी भर के रख देना है ठंडा होने के लिए। तो यहाँ पे मैं दूध ठंडा कर रहा हूँ, देख सकते हैं आप। इस तरीके से हमने दूध को ठंडा कर लेना है। यहाँ पे मेरा दूध जो है बिल्कुल ठंडा हो चुका है, आपको मैं दिखा देता हूँ हाथ से। तो यहाँ पे देख सकते हैं हमारा दूध जो बिल्कुल ठंडा हो चुका है। इसको बिल्कुल ठंडा नहीं करना, हल्का गुनगुना गर्म होना चाहिए और ज़्यादा गर्म भी नहीं होना चाहिए और ज़्यादा ठंडा भी नहीं होना चाहिए। तो यहाँ पे मैंने लिया है पाँच लीटर पानी। पाँच लीटर पानी में इसके बाद में मैं डाल रहा हूँ यहाँ पे पनीर मसाला। पनीर मसाला मैंने डाला है यहाँ आधा कप। उसके बाद में हमने क्या करना है, इसको थोड़ा थोड़ा करके डालते रहना है और दूध को फाड़ लेंगे। तो इस तरीके से हमने थोड़ा थोड़ा करके डालते रहना है और दूध को हमने फाड़ लेना है, देख सकते हैं। तो यहाँ पे हमारा दूध जो है बिल्कुल फट चुका है। थोड़ा सा और डाल देंगे इसी तरीके से, थोड़ा थोड़ा करके डाल डालते रहना ताकि हमारा दूध फट जाए। तो यहाँ पे देख सकते हैं हमारा दूध जो है बिल्कुल फट चुका है। इसके बाद में हमने क्या करना है, इसको 10 या 15 मिनट के लिए छोड़ देते हैं, पनीर जो हमारा पक जाए, बिल्कुल सॉफ्ट पनीर होता है। तो यहाँ पे देख सकते हैं हमारा पनीर जो है बिल्कुल पक चुका है, पानी हमारा सारा हरा हरा सा ऊपर आ चुका है, तो यानी कि हमारा पनीर बिल्कुल पक चुका है। तो इसके बाद में हमने एक कपड़ा ऊपर से लगा देना है मलमल का। उसके बाद में हमने इसका पानी जो है ऊपर से निकाल लेना है। इस तरीके से हमने पानी को निकाल लेना है। आप देख सकते हैं हमने सारा पानी निकाल लिया। उसके बाद में मैंने लिया यहाँ पर एक टोकरा, टोकरे में मैंने एक मलमल का कपड़ा और लगा दिया है इस तरीके से। उसके बाद में हमने पनीर इसमें डाल देना है। इस तरीके से हमने पनीर को इसमें डाल देना है ताकि हमारा पानी निकलता रहे। उसके बाद में हमने कपड़े को बांध देना है दोनों साइडों से। दोनों साइडों से हमने कपड़े को बांध देना है। दोनों साइडों से हमने कपड़े को बांध दिया है। उसके बाद में हमने क्या करना है, टोकरे को उल्टा कर दिया है और इस तरीके से हमने इसका पानी थोड़ा सा निकाल देना है। उसके बाद में हमने क्या करना है, इसको एक टूटी पे टांग देना है। तो यहाँ पे मैं एक टूटी पे इसको टांग देता हूँ और उसके बाद में हमने दूसरा बैच भी रेडी कर लिया है। और उसके बाद में हमने इस तरीके से इसके पानी को निकालना है। इस तरीके से हमने इसको सारा पानी निकाल देना है इस तरीके से। यहाँ पे हमने पानी निकाल दिया है और उसके बाद में हमने इसको एक परात में डाल दिया है।
तो यहाँ पे मैंने एक परात में डाल दिया, इसको हाथ से मैश कर लेंगे अच्छी तरीके से। हल्के हाथों से मैश करना है, बिल्कुल सॉफ्ट पनीर होता है ये। इसके बाद में हमने दूसरा बैच भी रेडी कर लिया, दूसरे बैच को भी इसी तरीके से हमने हाथ से मैश कर देना है। तो यहाँ पे मैं दूसरे बैच को भी हाथ से मैश कर देता हूँ बिल्कुल हल्के हाथों से। और उसके बाद में हमने क्या करना है, सारा पनीर इकट्ठा कर लेना है। तो यहाँ पे मैं सारा पनीर इकट्ठा कर देता हूँ। इसके बाद में हमने थोड़ा सा मैश कर दिया इसको, बिल्कुल सॉफ्ट। उसके बाद में हमने यहाँ पे पनीर का वेट कर लिया। हमारा पनीर जो है साढ़े सात किलो है। यहाँ पे मैंने साढ़े सात किलो पनीर लिया है। उसके बाद में हमने दोबारा से इसको परात में पलट देना है। तो यहाँ पे मैंने परात में दोबारा पलट दिया है। उसके बाद में हमने क्या करना है इसको, यहाँ पे हमारा जो चीनी है साढ़े सात सौ ग्राम चीनी है और साढ़े सात सौ ग्राम मैं इसमें घी डाल रहा हूँ। एक किलो पनीर में सौ ग्राम घी डाला जाता है और सौ ग्राम चीनी डाला जाता है। ये गुलाब जामुन के अंदर आप लोगों ने देखा होगा कि अंदर जाली पड़ जाती है और अच्छा सा फुलावट होता है। तो ये इसी चीज़ के लिए डाला जाता है चीनी और घी, ताकि अंदर जाली पड़ जाए और अच्छा फुलावट आ जाए, बढ़िया परफेक्ट बन जाए, इसलिए डाला जाता है। इसके बाद में हमने इसको मैश कर देना है, मिक्स कर देना है सारा। यहाँ पे हमने सारा मिक्स कर लिया। उसके बाद में हमने क्या करना है, इसको वापस ट्रे में डाल देना है। उसी ट्रे में हमने वापस डाल दिया है इसको। तो यहाँ पे मैंने ट्रे में वापस डाल दिया है। इसके बाद में हम इसको फ्रिज में रख देते हैं ठंडा होने के लिए, गर्मी का टाइम है, तब तक के लिए हम चाशनी बना लेते हैं इसकी। तो यहाँ पे मैंने एक कढ़ाई लिया है, कढ़ाई में मैं डाल रहा हूँ यहाँ पे 25 किलो पानी, 25 केजी पानी डाला है मैंने। और उसके बाद में हम इसको गर्म होने के लिए रख देते हैं। उसके बाद ये हमारा 50 किलो चीनी है, इसमें 25 किलो चीनी, 25 किलो पानी में 50 किलो चीनी डाला जाता है, आधा पानी और आधा दुगना चीनी। तो यहाँ पे हमारा पानी गर्म हो चुका है। उसके बाद में यहाँ पे मैं चीनी डाल रहा हूँ कढ़ाई में। यहाँ पे हमने चीनी डाल दिया है, शुगर। उसके बाद में हम इसकी चाशनी रेडी कर लेंगे। इसको हिलाते रहना ताकि नीचे सड़े ना। इसके बाद में हम इसके हिलाते हैं, चाशनी तैयार कर लेनी है बिल्कुल। जब तक के लिए हमारी चीनी गलती नहीं है, शुगर गल नहीं जाता है, तब तक हिलाते रहना। यहाँ पे हमारा जो शुगर है बिल्कुल गल चुका है। हम इसको उबाला आने तक की वेट कर लेते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं हमारा जो चीनी है, चाशनी है, वो धीरे धीरे उबलने लग गया है इस तरीके से। तो यहाँ पे देख सकते हैं हमारी चाशनी जो है बिल्कुल उबल चुकी है। ये जो ऊपर काले काले से आपको गज्जे दिखाई दे रहे हैं, बुज्जे, वो हमारी चीनी की मैल होती है। तो इस मैल को हमने निकाल फेंक देना है। इस मैल को हमने निकाल दिया है इस तरीके से। उसके बाद में हमने इस चाशनी को दो चीज़ों में डिवाइड कर देना है।
इसके बाद में हम इसको चाशनी को दो चीज़ों में डिवाइड कर देते हैं। यहाँ देख सकते हैं मैं एक पतीले में निकाल देता हूँ और एक टब में निकाल दिया है। तो इसी तरीके से हमने दो चीज़ों में इसे डिवाइड कर दिया है और जो हमारी कढ़ाई में चाशनी बची हुई है, यहाँ पे हमारी 20 किलो चाशनी बची हुई है, उसके बाद इसको हम और पतली चाशनी बना लेते हैं। इसको हमने और पतला चाशनी बना लिया है तो मैंने पाँच किलो पानी इसमें और ऐड कर दिया है। यहाँ पे हमारी जो पतली वाली चाशनी है, वो भी रेडी हो चुकी है। तो गुलाब जामुन जो होते हैं, वो पहले पतली चाशनी में डाला जाता है, उसके बाद में गाढ़ी चाशनी में डाला जाता है। तो यहाँ पे हमारा पनीर जो है बिल्कुल ठंडा हो चुका है। तो यहाँ पे मैंने परात में पलट दिया, हमारा पनीर बिल्कुल ठंडा हो चुका है। इसकी हम रस्त लगा लेते हैं, बाकी मसाले वगैरह इसमें डाल के इसके रस्त लगा लेते हैं। तो इसको हमने थोड़ा सा मैश कर लेना है। और उसके बाद में यहाँ पे मेरे पास है बाईस, साढ़े बाईस सौ ग्राम खोया। तो खोया, खोए की कोई क्वांटिटी नहीं होती है, खोया आप जितना हो उतना डाल सकते हैं। यहाँ पे मेरे पास साढ़े बाईस सौ ग्राम था, इसलिए मैं साढ़े बाईस सौ ग्राम डाल रहा हूँ। खोए खोए का कोई बात नहीं, खोया जितना मर्ज़ी डाल सकते हैं, जितना आपके पास हो उतना डाल दे, कोई इसकी लिमिट नहीं होती। और उसके बाद में हमने बीच में इसको जगह खाली कर लेना है बाकी मसाले ऐड करने के लिए। तो यहाँ पे मैंने बीच में जगह खाली कर लिया है। उसके बाद में हमने क्या करना है, इसमें मैं डाल रहा हूँ बेकिंग पाउडर। तो हमारा पनीर जो है साढ़े सात किलो पनीर है, तो हमने इसमें डालना है साढ़े सात चम्मच बेकिंग पाउडर। बेकिंग पाउडर डालना है हमने साढ़े सात चम्मच इसमें डालना है, क्योंकि एक किलो पनीर में एक चम्मच डाला जाता है। तो हमारा पनीर है साढ़े सात किलो, तो हमने साढ़े सात चम्मच बेकिंग पाउडर डाल देना है इस तरीके से। और उसके बाद में हमने क्या करना है, यहाँ पे हमारा साढ़े सात चम्मच बेकिंग पाउडर कंप्लीट हो चुका है। यहाँ पे हमारा साढ़े सात चम्मच बेकिंग पाउडर कंप्लीट हो गया है। और उसके बाद में हम इसमें डालेंगे मीठा सोडा। तो मीठा सोडा डाला, कितना डाला जाता है, मीठा सोडा डालेंगे हम सवा दो चम्मच, यानी कि ढाई चम्मच। तीन किलो पनीर में एक चम्मच मीठा सोडा डाला, डाला जाता है। तीन किलो पनीर में एक चम्मच मीठा सोडा डाला जाता है। तो हमारा पनीर है साढ़े सात किलो, तो मैं ढाई चम्मच मीठा सोडा डाल रहा हूँ इसमें। तो यहाँ पे मैंने ढाई चम्मच मीठा सोडा डाला है। उसके बाद में हमने क्या करना है, इसमें थोड़ा सा पानी डाल देना। देख सकते हैं आप बुज्जे कितने बुज्जे ले रहे हैं। तो बेकिंग पाउडर और मीठा सोडा बुज्जे लेते हैं। तो उसके बाद में हम थोड़ा सा पानी डाल के इसको भी मैश कर देंगे, अच्छी तरह मिक्स कर देंगे पनीर में इस तरीके से। और उसके बाद में हमने क्या करना है, इसके बीच में भी जगह बना लेना है। मैश करके इसके बीच में फिर से जगह बना लेना। तो यहाँ पे मेरा है custard powder, yellow custard powder. तो यहाँ पे येलो कस्टर्ड पाउडर मैंने डाला है साढ़े तीन सौ ग्राम, साढ़े तीन सौ ग्राम कस्टर्ड पाउडर डाला। इसको भी थोड़ा सा पानी डाल के इसको भी थोड़ा गीला कर लेंगे, ताकि अगर सूखा अगर इसको मिक्स करेंगे तो इसमें डली होती हैं, तो ये डली इसी में रह जाएंगी। तो पानी में डाल के थोड़ा सा हमने इसको मैश कर लिया जाता है। तो ये देख सकते हैं हमारा मैश। उसके बाद में मैंने इसमें लिया है साढ़े बाईस सौ ग्राम मैदा। मैदा जो होता है एक किलो पनीर में तीन सौ ग्राम मैदा डाला जाता है। तो यहाँ पे हमारा साढ़े सात किलो पनीर है, तो हमने साढ़े बाईस सौ ग्राम मैदा ऐड किया है।
तो यहाँ पे हमने साढ़े बाईस सौ ग्राम मैदा ऐड किया। हमारा डो है जो बिल्कुल रेडी हो गया, मिक्स कर लिया हमने, बिल्कुल रेडी कर लिया। उसके बाद मैं आपको मैं गोलियाँ बना के दिखा देता हूँ। इस तरीके से हमने टोके तोड़ लेने हैं छोटे छोटे साइज़ में, क्योंकि हमने छोटे वाले गुलाब जामुन बनाने हैं तो हमने छोटे साइज़ में इसके टोके तोड़ लेने हैं। तो इस तरीके से हमने छोटे साइज़ के टोके तोड़ लिए हैं। इसके बाद मैं आपको मैं गोलियाँ करके दिखा देता हूँ। तो यहाँ पे मैं गोलियाँ कर रहा हूँ, देख सकते हैं छोटे साइज़ों में। छोटे साइज़ वाले गुलाब जामुन देखने में जितना बढ़िया लगते हैं उस, उससे ज़्यादा बढ़िया लगते हैं खाने में। तो इस तरीके से मैं आपको दूसरी भी गोली करके दिखा देता हूँ। इसी तरीके से देख सकते हैं आप, बिल्कुल सफाई होनी चाहिए, फटा नहीं होना चाहिए बिल्कुल भी, बिल्कुल साफ़ गोली होनी चाहिए, कहीं पे फटा भी नहीं होना चाहिए। तो इसी तरीके से हमने सारा गोली रेडी कर लिया है। यहाँ पे आप देख सकते हैं हमने आधी गोली अभी रेडी की है, अभी आधी गोली बाकी करनी है। तो यहाँ पे हमने सारियाँ गोली, सारी गोली रेडी कर ली है। अब इसके बाद में हम इसको क्या करेंगे, फ्राई करेंगे। तो फ्राई करने के लिए यहाँ पे मैंने एक कढ़ाई में तेल रखा है गर्म होने के लिए। तो ये अब देख सकते हैं हमारा गुनगुना सा तेल गर्म हो चुका है। ज़्यादा गर्म नहीं होना चाहिए, बिल्कुल लो फ्लेम पे गर्म होना चाहिए तेल। अब देख सकते हैं हल्के हल्के से बुलबुले निकल रहे हैं, तो बुलबुले निकल रहे हैं। और आपका गुलाब जामुन अगर 15 से 20 सेकंड में ऊपर आ जाता है तो आपका तेल परफेक्ट गर्म है। हम देख सकते हैं इसके बाद में हमारा तेल बिल्कुल परफेक्ट गर्म है। तो हमने सारे गो, सारी गोलियाँ इसमें डाल देनी है इसको फ्राई करने के लिए। तो यहाँ पे मैंने सारा गोली डाल दिया इसको फ्राई करने के लिए। उसके बाद में हम दूसरी ट्रे वाली भी गोलियाँ डाल देंगे सारी इस तरीके से। तो इस कढ़ाई में हमने ऑयल डाला है करीब 25 किलो, 25 केजी हमारा ऑयल इस कढ़ाई में है। तो हमने इसमें करीब इसमें हम साढ़े सात पाँच तीन किलो पनीर इसमें पकाया जा सकता है। तीन किलो पनीर इसमें फ्राई होगा, बाकी हम गोलियाँ बाद में कर लेंगे। तो इस तरीके से जब तक हमारा ऊपर नहीं आ जाता गोलियाँ तब तक हमने पौनी को टच भी नहीं करना इसको। और यहाँ पे ऊपर आ जाए उसके बाद में हमने क्या करना है, भट्टी का फ्लेम जो होता है बिल्कुल हाई पे कर देना है। आप देख सकते हैं हमने भट्टी का फ्लेम जो है बिल्कुल हाई पे कर दिया है, देख सकते हैं आप। और उसके बाद में जब हमारा गुलाब जामुन थोड़ा सा टाइट हो जाए उसके बाद में हम इसको इस तरीके से हिलाएंगे। इस तरीके से आपने हिलाना है जब हमारा गुलाब जामुन थोड़ा टाइट हो जाए। तो इसको दो मिनट के लिए हाई पे रखना है। उसके बाद में थोड़ा सा जब ब्राउन होने लग जाए तो आपने क्या करना है, भट्टी का फ्लेम बिल्कुल लो पे कर देना है। तो यहाँ पे हम ना हमने गुलाब जामुन बिल्कुल हमारा रेडी हो चुका है छोटे पीसेस वाले। अब हम इसको निकाल लेते हैं।
इसको निकालने के बाद में जो हमने पतली वाली चाशनी बनाई थी कढ़ाई में, उसके इससे पहले हम पतली वाली चाशनी में डाल देंगे। देख सकते हैं हमने पतली वाली चाशनी में इसे पहले डाल देना है। और उसके बाद में ये जब 10-15 मिनट में जब चा पतली वाली चाशनी पी लेगा, इसके अंदर चले जाएगा, उसके बाद में हम इसे गाढ़ी चाशनी में डालेंगे। तो इस तरीके से हमने इसको डाल दिया है, बिल्कुल रेडी है ये हमारा गुलाब जामुन। इसके बाद में हमने 10-15 मिनट तक इसी में छोड़ देना है, उसके बाद में हम इसे गाढ़ी चाशनी में डालेंगे। तो आप देख सकते हैं देखने में कितने बढ़िया लग रहे हैं छोटे पीसेस वाले, छोटे पीसेस।
तो दोस्तों आपको वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं, और अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें और घंटी वाला बटन ज़रूर दबा लें ताकि हमारी जो आने वाली हलवाई वाली वीडियोस हैं वो आपको मिलती रहे। तो thank you so much guys, मिलते हैं।